हाँ मेरे प्रिभाईयों और बेहनों आपने लाखा वन्यारी का भाग एक में देखा और सुना कि राजा की लड़की के अंतिन संस्कार करने के बाद लाखा घर लोट आता है और फिच पुरवर्सों बाद वो राजा की लड़की रूप नगर में एक चंदु ठक के हाँ जन्म लीती है और उसका नाम सुन्द्रा रखा गया सुन्द्रा के चार भाई और एक बेहन थी जिसका नाम बसुन्द्रा था और चंदु अपने चार पुत्रों के साथ बुजारा करता था लेकिन भाईयो ये चंदु अपने सब परवार सेथ नए नए मुसाकरों की ठगई किया करता था तो आए सुनिये भाग गो में अरे बेटा जुन्दार कहां मर के सब के सब पता नहीं अरे बेटा सुन्दार अरे बेटा सुन्दार अरे बेटा मुसांदार जी पिताजी आए आज आओ जल्दी आओ बेटा जल्दी आओ सुने की चिडिया हाँ सुने की चिडिया वो कैसी होती है सुनो आज आप जागर के जितने इपने गाउं के रास्ते है ना चार रास्ते हाँ चारों रास्तों बजाके खड़े हो जाओ और कोई भी चिडिया निकले उस पे नजर रखना और पकड़ के लाना पकड़ के लानी सुन रहे हो ना मेरी बात को हाँ सुन नहीं पिताजी हाँ और सुनो चिडिया को लेकर कबजी में करना है जी अच्छा सोनी की चलिया भीटा सोनी की चलिया जानते हो हां चलो भाई चलो भाईया रामू रुको तुम इधर देखो और भाईया मचंदर तुम अधर देखो और मैं इधर देखता हूं और भाईया तुम अधर देखो कहीं से भी आकास में से कोई सोने की चलिया निकल न जाए ठीक है भाईया हां अरे भाईया इतनों समय है को हम लोगों को अभी तक ऊपर से कोई सोने की चिडिया नजरी नहीं पड़ी क्या भाईया रामु तेरे नजर में पड़ी का नहीं भाईया मुझे तो कोई सौने की चिडिया नहीं है अरें यहां कोई सोने वोने की चिडिया नहीं है युद्टे सटे आगये पापा भी बुड़ापे में चलो यार मैं घबतोय जो मरते हैं हैं चलो इयार करते हैं चलो जो चलो जो मुझे लगाए बिरेटी आ रही है शोनी की चिडिया लेके शुन्दर शुन्दर जी पिताजी बिटा कहा है कहा है कहा है अरे पिताजी सोने की चिडिया की तो चलती क्या है एक मच्छर भी नहीं मिला वहां पे तो अबे बेवकूपो वही तो था एक सोने की चिडिया अच्छा हां अरे बेवकूपो जाओ नायलाय को तुमसे तो कुछ काम भी नहीं होता जरासा काम दिया तुम निकमा नायलाय को जल्दी जाओ चलो तो यह चलो हां देखो देखो बोजा रहा है हां यह बोजा रहा है देखो बोजा रहा है मुसाबिर हां जी जा जी राम राम अरे भाया जयतो कोछ सुनतु ही ना ने जी जजी राम राम हां आप सही कह रही हैं चुनलो तुमनती कह रही हैं चुनलो अरे कौन किसका जीजा और मेरे तो कोई साला भी नहीं है नहीं तो मैं भूले गए अरे तुम कौन हो भाई देख लिए भाई नहीं लोग कहीं है अरे चौड़ा मुझे जाने दो अरे सुना तो सहीवी बात सुनो सुनो बैया मचंदर तुम घर चलो अरे अम्में नहीं जाता अरे कांसी आ गई का हमारी साले जानने पहंचाल चलो इनको ठाले चलो जवेस्ती सी चलो चलो अरे भाई ये क्या हो रहा है भाई क्या बढ़ा जी क्या बढ़ा है अरे भाई या क्या बताएं ये हमारे जीजा जी हैं ये हाँ हम चारो इनके साले हैं बात ये है कि जीजी की विदा कराने के लिए आये थे लेकिन पिता जी ने कहा कि भाई या तुम पंद्रे दिन के बाद ले जाना तो इनकी दमाग में कुछ गर्मी से चा गई और ये 68 से बख रहे हैं उन्टी सीदी तो तुम्हाई रिष्टेदारी मां मामल हो है हां जी य अधिया मैं किसी का साला कोई मेरा नहीं नहीं किसी का जी जाओं देख ले वहिया कैसी उन्टी सीदी बख रहे हैं एक काउं करो हां जिनने ले जा दो आई भाई दिबाओ अजिके मुत अपवाई दियो मत्ती मुत्तानी ता दे ठंड़ो या जागो दिमागो आप आप जी जा क्यों रूते तुम जाओं आई हाई रे क्यों रूते तुम जाओं तरिये विदा सुवें जी जा क्यों रूते तुम जाओं आई हाई रे क्यों रूते तुम जाओं चलो घरे पूरी बनवावें अपने हाथों ते तुमें खवावें बड़ी आखीर खिलावेंगे क्यों रूठे तुम जावो करिये बिदा सुमे जी जा क्यों रूठे तुम जावो करिये बिदा सुमे जी जा क्यों रूठे तुम जावो आय हाय रे क्यो रूटे तुम जाओ कष्टयूं acontece ला याँ पेटो आज तुमने एक अच्छा काम किया है क्याय है यह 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 सोने की चिडिया यह यह ला जाओ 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 जल्दियो इसे इसे ला कि मुरे में जाकर के बंद करतो जाओ ठीक है यह जाओ अपनी बीटियों को बुलबाना चाहिए और इनका सारा धन्रा प्राप्त करना चाहिए अधन्रा अरे बीटी वह सुन्रा का मर गई believe to Die ऑल में को यह भी नहा racism आखरवी ला consig जी पिता जी कैसे बंद्यामगी बैट यह बतुद्ध में राड़ानी बेटा यह बैट गई बेटा वे बतुद्रा एक अमारे घर में न सोनी की चिडिया आई है सोनी की चिडिया हाँ सोनी की चिडिया वो कैसे एक मुशापिर आया है उसके पास में बहुत सारा धन है अच्छा तो ये बात है बस उंद्रा तू जा और कैसे भी करके छल से कपट से उसको लेके आ अरे पिता जी ये तो मेरे बाई हाथ का खेल है देखो मैं उससे कैसे उस धन को लाती हूँ अरे मेरी बेटी जा मेरी पुतुगा जा जा मुझे मालूम था कि तुझ पर मुझे बहुत बरुसा है तुझ सारा धन लेके आएगी जा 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 पुट जा ठीक अब मुझे क्या करना चाहिए मैं कोई ऐसा उपाई करती हूँ जिससे कि वो परदेशी खुद बखुद मुझे सारा सामन दे दे हाँ मैं स्रंगार करकी जाती हूँ और उस पर अपने रूप का जा दू चलाऊंगी जिससे कि वो परदेशी स्वभी धन को दे देगा हाँ पहले स्रंगार कर ले थी एठ लाती बले खाती है रे बो ठग की रेंदेती दिया ठग की हाँ बेटी कोई कोँची लाखा पास जी अरे परदेशी अरे ओ परदेशी अरे जरा मोड के भी तो देगे दहल लो पानी पीलो कौन हो तुम्हें प्यास लग रही होगी न कौन हो तुम में कौन हूँ ये तो बात मैं पता चल जाएगा लेकिन सबसे पहले तुम पानी तो पीलो तब यह धुश हो जाएगे मुझे नहीं पीना तेरी हाथ का पानी पहले मुझे तुम ये बताओ को तुम कौन हो और तुम्हारा नाम क्या है अच्छा मेरा नाम मेरा नाम वसंदरा है लेकिन जो आपके लिए पानी लाई हो और जो आगे का जो तुम जानना चाहते हो वो दीरे दीरे समालू और आप उधर से के लिक suppose सुनों सुनाई एक बार है बीलोगे ना तौँ बार-बार तभीएत करेगी अरे मिने केहतिया ना अरे उधर बेटू ना जो मुझे कुछोड़ दो आप उधर बेठी अरी पास आओ ना, सुनो मैंने तू तुम्हें अपना सब कुछ मान लिया है, अरो मेरी करीब आकर के बोलो न, तुम्हारे बगेर हम कितने सूने हैं वो कैसे? पेरे बिन सूनी सूनी, रात सुनी की बोल सजना, बोल जानी, आजा गली लग जा, करो मेहरवानी नाना, आप उधर बेखी अरी आओ न, एए अरी आओ न एसा मैं हो कैसा? एसा मैं होटी ढल जा तेरी मस्त जवानी, ना गली लग जा, करो मेहरवानी नाना, गली लग जा, करो मेहरवानी और जल से मैरे तुम्हारी सूरत देगी हैं मेरा तो तन मान, तेवां पहुने अच्छा भरो गयारे भगवान, मैं कहां फच्रियाज से गई? एस सुनो तो सही जा, हमारे दूर से काल, हास लण लगाओ, मेरे सरीश से की चाटो? इतना ड़र लग रहा है? रूप दीखी करे, मैं कस खाओं? तुम मर जाओ ना, लेकिन मेरे पास क्यों आ रही हूँ? मर गई, मैं तो पहले से ही मरी वैठी हो रहे रूप देखी कर, मैं गस खाओं, देखी जवानी तेरी बले बले जाओं लेकिन मुझे डर है येक बात का? किस बात का? खो ऐसा ना हो, ऐसा ना हो की गुजरे ये रात सुहानी की बोल सजना, बोल जानी अजा गले लग जा, कर महरवानी अगर तुझे डर है तो मुझे को भी एक वात का दर है काए काम? एसा ना हो, एसा ना हो की ढल जाए तेरी मस्त जबनी नहीं लगता, कर महरवानी मेना गले लगता, कर महरवानी अजा गले लगता, कर महरवानी मेना गले लगता, कर महरवानी अरे पर्दीसी अरे जरा तुम हमारी पास तो आओ हम कितने बेल सेन हो रहे हैं लेकिन तुम हमसे दूर ही दूर भागते जा रहे हैं मुझे तेरी एक भी बात पसंद नहीं है और तम निर्लक जोहों करके यसी बाते मुझे क्यों कर रही हो सुनो, तुम नहीं जनते पर्दीसी तुम मेरे दिल की बात क्यों नहीं समझते हो क्या तुमको शरम नहीं आती यसी बाते करती थी सरम, अरे जिसने की सरम तो उसके फूटे खरम और एक बात करो न तुमसे क्या जो सरम करता है न वो अक्सर करके मूड पकर के रोता है लेकिन एक बात बताओ तुम मुझे क्यों परिशान कर रही हो मैं तुमारी बातें कानों से सुनना भी नहीं चाता और हमारी सामने से तुम अलग घट जाओ क्या इतनी नफरत है उनसे हाँ सची इतनी नफरत करते हो बिलकुल अरे एक बार हमारी ओन नजर तो उठा करके देखो न मैं तो करती हूँ तुमसे पुकार हाथ को जोड़ करके मैं तो करती हूँ तुमसे पुकार हाथ को जोड़ करके जो बन की, जो बन की, जो बन की लूटो मुझे बहुं सरू को छोड़े करिके अरे तुम बहुत बेश्वम लड़की हो, मुझे तुमार ये पी बात पसंद नहीं इतनी गाली देते हो मुझे देता क्यों मुझे को गाली, देखो हो तो की लाली जो बन में भरी जवानी, तुन पर में भई दीवानी बाहों में, बाहों में, बाहों में लेलो सरी कार सरू को छोड़े करिके मैं पोकरती हूँ, तुमसे पुकार हाथ को जोड़े करिके मुझे कमारी एक भी बात नहीं अच्छी लगती अच्छा, और देखो, इसमें जरू को उढ़ा कर की हो और तो देखो, हमारी सकल की तरफ अरे तुम्हें हमारी बात बुरी लगती है, तो सकल को हमारी बहुत सुंदर है देखो, मेरी गाले गुलावी, परवेजी हो जाहावी खोलो, अव मेरा ताला, खंदा में एसा डाला कर ले तू, कर ले तू, कर ले तू, मुझे से फ्यास्रम को छोड करके मैं तो करती हूँ, कुछ से पुखार हाथ को जोड करके मैं तो करती हूँ, तू, से पुखार हाथ को जोड करके बाहों में, बाहों में, बाहों में ले लो सरिकार स्रम को छोड करके और अभी तुमने मेरी केवल चाल ही चाल देगी है परदे से और जब मेरी पास आओगे न, तो बस तवियत खुश हो जाएगे अरे तुमारे हर अंग-अंग में जहर भरा हुआ है अरे सुनाओ सेजों पर चल मेरी राजा, सांसों में मेरी समाजा सोयासा भागे सगाजा, मेरे सपनों में समाजा सेजों पर चल मेरी राजा, सांसों में मेरी समाजा सोया साब भागे जगा जा दिल की तुम पपन भुजा जा मत कर तू मत कर तू मुझे इनी का तर्म को छोड़ करकी मैं तो करती हूँ तुम सिप बाले हाथ को छोड़ करकी मैं तो करती हूँ तुम सिप बुकार हाथ को जोड़ी करकी जोबन की जोबन की जोबन की लूटो मुझे बहार और मिठी मिठी बाते करी राईरे वो ठागा की रे बेटी वो ठागा की रे बेटी कोलों बीती काईरे वो राती दी मुखमाली नेले चली दाईरे वो ठागा की रे बेती गंगा ख़डा की वो बेती कोलों सुस्ती तन रही चाए जी धन मिलो ना जादू चलो रे वा ठागा की रे बेती भैया ठागा की रे बेती कोई प्रेम चंद रहे गाए जी बसुंद्रा अरे बेटी बसुंद्रा जी पिताजी कहिए क्या हुआ कैसे मूलटका हुआ है तेरा पिताजी वो परदेशी वो परदेशी क्या हुआ पिताजी मैं गई तो थी लेकिन लेकिन अरे बात कैपूरी तो मेरी जान क्यों निकाल रही है बोल पिताजी कुछ भी नहीं हुआ कुछ भी नहीं हुआ कुछ भी नहीं हुआ तुझे धन मिला के नहीं पिताजी लेने तो गई थी लेकिन वहां पर तो मिल नहीं नहीं पाया नहीं मिल पाया कर भी नीस सकती, निकम्मी है निकम्मी है निकम्मी एक नममर की नकम्मी है, मुझे पता हैं तो तुपसे काम नी होगा तुझे फिसकों कौसे काम रिए टो रहतरी तो खाने के अलाबा और जो रहतो दोब हुर। vielen चल चल बागबाग तू मेरी आखों के सामने बाग जा दूसरी लड़की को बला ताउंसाइद वो करके देगी मुझे पूर्ण विश्रास है कि वो मुझे काम करके देगी शुन्दरा अरी बेटी शुन्दरा आजा बेटी आजा देख सुन्दरा एक परदेशी आया हुआ है हमारे गर में अच्छा और उस बहुत सारा धन है वो धन हमें प्राप्त करना है अच्छा और बेटी तू इस काम को कर सकती है अरे ये ये कं तु मेरे लिए बहुत ही आसाने उस परदेशी से केबल धन निकलवाना है हाँ यही तो मेरे प्राइँ हाथ का काम से पिता जी बूझे है केबल आप जानने के इनुमति दीजिए ना जा बेटी जा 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 ना हाँ उसके लिए खाना लेकर के जाती हो इस वहाने से उसे बातों में अपनी जाल में भजा लोगी खाना को लेके चली दाइरे सुन्दा दे नारी सुन्दा दे नारी कोई फुसी जो मना में मानाएगी अरे हसम सक्या बती जाती है रे सुन्दा दे नारी सुन्दा दे नारी कोई पहुची परदेशी पास जी हाँ ये क्या देख रही हूँ है अरे ये परदेशी तो मुझे जाना पह जाना लगता है मैं तो इससे कभी मिली भी नहीं लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि मैंने कहीं देखा एसे अरे ये तो बही है जिसने मेरे साथ में धोका किया था इससे तो मुझे बहुत ही हिसाब चुकाना है पहले से खाना खिराती हूँ और जब देखूंगे मुसाफिर अरे ओ मुसाफिर कौन हो तुम जागो पहले खाना खालो लो ये खाना रखा है मैं खाना कुद बाद में खाऊंगा पेले मुझे ये बताओ मुझे इस जगे पर क्यों लाया गया है और तुम्हारा नाम क्या है मेरा नाम सुन्दरा है कि नाम तो कितना सुन्दर लेकिन तुम्हारे बचन कितने कड़वे क्या कहना चाहती हो तुम हम क्या कहना चाहते हैं क्या मेरे मन के इच्छा पूरी करोगे तुम क्या मतलब तुम्हारे मन की अरे तुम कहना क्या चाती हो मुझे साफ सा बताओ मैं मैं तुम्हें मैं तुम पर रासगी होई हो मैं तुम पर दीवानी हो इसलिए तुम्हें मेरे मन की मुरादें करनी होगी कभी नहीं हो सकती ये बाते, कभी नहीं हो सकती, आकास के तारे चाहे प्रत्वी पर उतराएं, और प्रत्वी के जीव जन्त चाहे आकास पर चल जाएं, मलिक समुद्र मोहों पहालों पर मगर जाएं, लेकिन ये परदेशी ये ऐसा नहीं, जो तुमारे रूप पर मचल जाए अरे इतने नाराज क्यों होते हो तुम तो इतने गुस्सा हो गए मैं तो तुमसे कितने प्यार से बाते कर रही हूँ और तुम नफरत कहते हो न लेकिन यही तुमारी नफरत मुझे प्यार वालो पड़ता है और सुनो सुनो आज का कितना मौस्त मौसम है और कितनी सुहानी रात है एक वार मेरी बाहों में आओ ना आब बाहों में जूला जूलाओं तुमको प्रीत की रीत सिखाओं अरे मुझको रीत नहीं सिखनी और मुझे प्रीत सिखनी है तुम भगवान के बास से मुझा से छोड़ दो मैं अपने घर को जाओंगा आई ना ना सुनो तो सही आब बाहों में जूला जूलाओं तुमको प्यार की रीत सिखाओं हाई लाज सरम विसराई रे पर देशी न बोले और सुनो तुम्हारा आज का संबंद नहीं है हमारा इसमसे हां है अरे मुझे भागवान यां से चोड़ मेरे बच्चे घर याद करते होंगे मेरी रानी घर पर तू क्या समुझे मेरी कहानी थेरी मेरी प्रीति पुरानी तू क्या समुझे मेरी कहानी अरी कैसे मैं दिले को समझाओ रे पर देशी न माने आज की रात सुख दाई रे पर देशी न बोले और तुम जानते हो तुम मेरी स्वासों में रूम रूम में बस चुके हो तुम ऐसी घ्रोनी बाते करती हो तुम्हें सर्म नहीं आती रूम रूम में तुमको बसां चलिसे जोंपे मुझे उड़ां रूम रूम में तुझे को बसां चलिसे जोंपरी मुझे उड़ां भाय में कैसे मन साओं रे कैसे में मन समझाओं रे पर देशी न बोले आज की रात सुख दाईरे पर देशी न बोले हाँ भायो इधर सुन्द्रा अपने प्रेम जाल में उसे नहीं फसा पाती है आदी रात होने पर वो सो जाता है तो सुन्द्रा हाथ में तलवार ले करके गरदन पर रखकर की बूली उठ पर देशी जितना भी तेरे पास धन है वो मेरे हवाले करते हैं बरना तो बे मौत मारा जाएगा मेरे पास मेरे पास कुछ माल नहीं है और मुझे पता लगा कि तुम लोगों ने मुझे इसलिए बंद किया है हाँ इसीलिए हमने तुझे बंद किया है और आज भलाई इसी में है कि इस धन को मुझे दे दे बरना अपने प्राणों को खो बैठे बातिए संद्रा तु मुझे मार के ऐसे पच्टाएगी जैसे लाखा बन्यारा कुट्था को मार के पच्टाया था क्या कुट्था यह कैसा कुट्था था अरे भागवान पहले यह गर्दन से तलवार हटा अच्छा, यह बात, मुझे तो ऐसा लग रहा है, कि तू मुझे पागल वना रहा है एसी कोई बात नहीं है लेकिन इसमें तेरी कोई चाल तो नहीं नहीं सुनद्रा, इसमें मेरी कोई चाल नहीं और बता कि वो कुट्टा कैसा था जिसे मार करके वो बंजारा पस्ताया था तो सुन सुन्द्रा राजा की लड़की के मर जाने के बाद लाखा गुम सुम रहने लगा और वो कोई काम नहीं करता है उसके पास में जो भी धन था वो खर्च हो गया आये गरी भी गई लाखा पेरे सुनू बैया सुनिये सुनू बैया सुनिये कोई चंद्रा बल दुखो पाये जी थारी आकेली रोई राइरे चंद्रा बली रानी चंद्रा बली रानी कोई गई गरी भी आये जी रोती दिलखती चली दैरे चंद्रा बली रानी चंद्रा बली रानी कोई पहुंची लाखा पास तुझी स्वामी क्या बात है आपने ये क्या हाल बना रखा है अरे चंद्रा बल तुम रोग क्यों रही हो मैं क्या करू स्वामी ऐसा रोग नहीं तो मैं क्या करू इस समय में क्योंकि सुनो हुमारे दिन कैसे आये है वो तो ठीक है परंथ आज तुम ऐसी बाते क्यों करती हो और तुम इतनी बेचेनी सिक्यूर होती है इसका कारण क्या है सुनो पिया पिया इस गरीबी को कैसे मैं निवाओंगे पिया इस गरीबी को पिया इस गरीबी को कैसे मैं दिताओंगी पास वचा कुछ भी नहीं पास वचा कुछ भी नहीं हाती किस पे पिया इस गरीबी को और स्वामी तुम नहीं जांते मैं देख रही हूँ नहीं पिये यह दुख और सुक्त भगमान की इच्छा है और गरीबी को देख करके घबडाओं मती लेकिन मैं क्या करूं स्वामी जवसे मारी सोतन है तुम्हें गम उसा अच्छाया है हाँ सत कहती हो कुम उसी का भी योग किया इस तन को सुखाया है और मुझे उसके सूरत हमारे नेनों से हटती नहीं है लेकिस्वामी जब ऐसा हाला बरहा यदि आपको कुछ हो गया तुम कुछ नहीं उसी की भी योग किया इस तन को सुखाया है हाँ दोस्तो आए गरी भी गई लाखा पेरे सुनों बैया सुनिये सुनों बैया सुनिये कोई चंद्रावल दुखू पायजी थारी आकेली रोई राई रे चंद्रावली रानी चंद्रावली रानी कोई गई गरी भी आई जी रोती दिलखती चली दाईरे चंद्रावली रानी कोई पहुची लाखा पासु जी स्वामी क्या बात है आपने यह क्या हाल बना रखा है अरे चंद्रावल तुम रोग क्यों रही हो मैं क्या करू स्वामी ऐसा रोऊ नहीं तो मैं क्या करू इस समय में क्यों कि सुनो हमारे दिन कैसे आए है वो तो ठीक है परंथ आज तुम ऐसी बाते क्यों करती हो और तुम इतनी बेचेनी से क्योर होती हो इसका कारण क्या है सुनो पिया पिया इस गरीबी को कैसे मैं निवाओंगे पिया इस गरीबी को कैसे मैं बिताओंगे पासवचा कुछ भी नहीं हाती किस पे फेलाओंगे पिया इस गरीबी को और स्वामी तुम नहीं जानते मैं देख रही हूँ नहीं प्लिये यह दुख और सुप्त भगवान की इच्छा है और गरीबी को देख करके घबडाओं मती लेकिन मैं क्या करूं स्वामी जब से मारी सोतन है तुम्हें गम उसा अच्छाया है सत कहती हो कुम उसी का भी योग किया इस तन को सुखाया है और मुझे उसके सूरत हमारे नेनों से हटती नहीं है लेकिन स्वामी जब ऐसा हाला बरहा यदि आपको कुछ हो गया तुम कुछ नहीं उसी की भी योग किया इस तन को सुखाया है गरे तुम को कुछ भी हुआ गरे तुम मैं कुछ भी हुआ तो मैं मर जाओंगे पिया रद में पासवच कुछ भी नहीं हट कित पे फेलाओंगे पिया इस दरीवे में और स्वामे आज ओपर इतनी गरीवी आ गई है नहीं प्रिये ऐसी मुसीबत में हिम्मत दे काम लो घबनाओ मती भगबन हमारी यापती रख्या करेगा स्वामी तर्पे फटी धोगनी है के जीमें छिपरोंगे स्वामी हमारी पंसाथ जो कपड़ी हैं वो भी फटे हुए हैं उससे मेरी काया भी नहीं रख पाती स्वामी तर्पे भटी धोती हैं कैसे काया छिपाओं मैं तर्पे भूता मोती हैं कासे रोटी खिलाओं मैं क्या विरमोदी भूम से बेचेन हैं दुखित मत हो खागरे प्यारी क्या धीक मांगला हूँ क्या धीक में मेला हूँ तुम्हे सरम नहीं आएगी सुमी इस गरीबी को कैसे मैं बिताऊंगी ठीक है चंद्रावल तुम चिंता मत करो और मैं मोती को ले करके जा रहा हूँ धन की विवस्ता करता हूँ और तुम घर पर अच्छी प्रकार सी रहना ठीक है सुमी और अपना और अपने मोती का खयाल रखना हाँ तुम मेरे प्रेमियो इधर लाखा बन्जारा अपने मोती को ले करके चल देता है वो कैसे आगे लाखा जाई रह और लाखा बन्जारे लाखा बन्जारे कोई पीछे मोती जाए जी चलत चलत दोनों जने सुन्दा सुनिनारी सुन्दा सुनिनारी कोई सोच दू लाखा जाए जी अरे धन्ना मली एको से तुहे सुन्दा सुनिनारी सुन्दा सुनिनारी कोई पहुंचो उन्नाटे द्वार जी अरे सेट जी राम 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 भाईया राम राम आओ भाई लाखा आओ बेटो आजा आजा बड़ी दिनन बाद आओ बेटा तू हाँ सेट जी ठीक तो है ना बाल बाद्चे कुसी तो है वो सब भगवान की खेरियत है बोल कियासा आओ बेटा सेट जी हार लाखा हम आपके पास में कुछ आस लगा के आए हैं बोल बोल कुछ मुझे पैसों की जरूरत थी पैसे की भाई हाँ पैसे की जरूरत है भूल कितनी पैसे की जुरूत है अरे मुझे पैसा चाहिए जिससे मैं वैपार करना चाहते है पैसा चाहिए तो कुछ है रखने के लिए जब पैसा मिलेगा रखने के लिए नई सेट जी मेरे पास रखने के लिए तो कुछ नहीं है आप क्या मुझे जानते नहीं हो? लाका तु पागल हुए है, तु जानता है न, बिना कुछ रखे हुए पेशा कहीं मिलता है, लाका तु समझता नहीं है, सेर जी, एक बात कहूं आप से? दो, दो, दो बोल, मेरे पास में और तो कुछ नहीं है, ये हमारा मोती, साथ में है ये, मोता, लाका, लाका, पागल हुए तु, कुटा बिल्ली, चुगों ते कई पैसे मिलते, पागल हुए है, लाका, तु पागल हुए है, सेर जी, सेट जी मेरा कुटा उन कुटों में से नहीं है जो के नित्प्रित गलियों में भूमा करते हैं मैंने इसे अपना बच्चा समझ की पाला है मर जाएगा लेकिन माले कूप और आंच नहीं आने देगा कि यह बहुत है तो वैसे लाखा मैंने तेरा नाम भी भॉस्ण रखा है और तेरी बात ही बहुत है चल कितने पैसे से यह तूब बता ले जाएगा मुझे आप बोपार के लिए धन दे दो अच्छा धन चाहिए तुझे चल ले ये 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 ले दम चल लाव से चेंग ये अरे गोदी मैं मोती ले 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 लाखा बंजरे लाखा बंजारे कोई कहने लागो है पुछी कार जी जब तक लोट ना आई रे मोती सुनू मेरे बेता सुनी मेरे तुमार रहयो से तके पास जी और भाईया आज लाखा बंजार और पुट्टे को कुछ कारता हैं कहता है बेता आज से अपना मालिक इंसेट को समझना और मैं तुझे जल्दी छोड़ा करके ले जाऊंगा भूंक लागे तो मांगी और मोती सुनू मेरे बेता सुनू मेरे कोई तुम को रहे समूझ जाए जी लाखा अरे लाखा सेट जी अब हम जाते हैं और मोती का ख्यार रखना तु चिंता मत कर राम राम जी सेट जी हां भाईयो इधर कुट्टा लाखा बन्जारा सेट के घर छोड़ करके चला जाता है और सेट उस कुट्टे का बड़ा खयाल रखते हैं सोते बक्त भी अपने पास भी उसे बाना करते हैं एक दिन सेट के घर चोर चोरी करने के लिए आते हैं लेकिन सेट जी सो रहे हैं कुट्टा ने काफी प्रयास किया जगाने का और किस प्रकार से जगा रहा है अरे जटक दूसा लाखी चुताने लाखा को कुता लाखा को कुता कोई सेट को रहू है जगाई जी अरे बना हुआ जटक दूसेने लाखा को कुता लाखा को कुता कोई रहो सेट को जगाई जी को जगाई जी हुआ है कर दो हपाएँ इसल्कॉ इसल्कॉ सहाखव मैं बरबाद हो गया रे मैं लुट गया हमें तो पर गया चोरी हो गया मेरे गर मैं बया यह क्या हो गया अरे सेड़ जी चैनल रे मर गया मैं तो तारा कुछ से चुपो जाओ भाईया बड़ी मैंनत की कमाई थी अरे सेड़ जी देखो जी सांती दहान करो सेड़ी रुको सही जा रहा है तो तुम सही कह रहे हैं जालो देखो भाई यह कुट्टा की मत बूचो यह कुट्टे ने ना मुझे रात बन नहीं सोने तो याराम जा दे ने मैं तो सो रहा है पूरी रात नी सोने दिया और अब भी यह भूग रहा है पूरी रात भूगता रहा यहां जा तू ठीकष्टा बाई चल चल भाई शेट जी इसकी जंजिर खो़ लिये हम लोग पीचलते एंट रिकेटिक rend खर रर्रा रर्ण बाप अब लुटर रर्रा बेल अब अबर लाप रर्रा रिर अबर के अराव जितो का मैंग को अ connected बाई मोती तुम बहुत मुली है बाई कैसे तुझे अरे आज बिगेड़ों बनायों मेरो भागी ओ लाखा तेरे मोती ने आज बिगेड़ों बनायों मेरों भागी और मेरे घर में चोर घुसेते नाय कचु हमने जानी और भौकत रहो रात बार घर में नाय जाते मना की जानी ओ लाखा तेरे मोती ने मेरो बिगेड़ों बनायों मेरों भागी हे लाखा कितना बढ़िया तेरा पुटा है समझदार तेरे मोती पुटा लेगों सवे लिवाई और गलों हतो जो धन चोरन को दीनों सबाई बताई अजो बिगेड़ों बनायों मेरों काम ओ लाखा तेरे मोती ने अजो बिगेड़ों स्वामी हां कहिए मैं सोच रही हूँ कि हमारे पास पैसा भी बहुत आ गया है सच कहती हो चंद्रावल और हम कुसल से रह रहे हैं लेकिन मुझे अपने आज मोती की याद आ रही है क्योंकि हमारे पास पैसा भी है क्यों ना आप जाकर के मोती को सेड़ जी से छुड़ा ला ठीक है चंद्रावल मुझे भी अपने मोती की याद आती है मैं अपने मोती को लेने के लिए जा रहा हूँ हाँ तो मेरे भाईयो इधर लाखा बन्यारा अपने मोती को लेने के लिए चला है और उधर से मोती आ रहा है अर मोती को लेने चली दियो रे लाखा बन्यारे लाखा बन्यारे कोई मन में खोशी मानाई जी अरे ये तो लाखा जाए रहा हूँ रे सुनू भाईया सुनिये सुनू भाईया सुनिये कोई पुत से मोती आ रहा है जी अर्ट네 ये तो मेरा मोती मालम पढ़ रहा है लेकिन नहीं जी मेरा मौती नहीं होसकता अरे में तो सेट की गया छोड़के आया हूँ मेरा मौती दोल कर करा है मेरा मौती नहीं हो ऽ शेंता है यह मालम तो मेरा ही मोती पालम पर रहा है लेकिन मेरा मोती नहीं है जरा और निक पास से देखिए उसके यह तो मेरा मोती है लेकिन आज इसने लाखा की ना कदा दी आज मैं तुझे चिंदा नहीं छोड़ेंगा मोती अरे मोती कहां को सिधारे नई आप अमर में मेरी छोड़ के हाय मोती आज तुम हमें समझभार में छोड़ के कहां जा रहे हो मोती कहां को सिधारे नई आप अमर में मेरी छोड़ के हे मोटी, बजपन से पाला था तुनको भारी प्यारी किया था हे बेटा मोटी, मैंने तुझे अपने पुत के समान पाला बजपन से पाला था तुनको भारी प्यारी किया था और हर दम साथ रहा तु मेरे, हर दम साथ रहा तु मेरे पुत्र का काम किया था बह रहे, खुनके भुआरे, नई आभमर में मेरी छोड़िके बेटा मोटी, इस ये दे में कैसे तसली लाओं, कैसे बेटा धीरा जुबादू, मो पूचे न पड़े न और बिना तु मारे अब ये लाखा, बिना तु महने अब ये लाखा जिना आज बचे ना जीवें, को न के सहारे, नई आभमर में मेरी छोड़िके मेरी किस्मत में ऐसा ही दुख जिलने के लिए बदा, खेम होती तुझ से पहले और मुझे दुख मिला एक राजा की लड़की से मैंने भारी प्यार किया था एक राजा की लड़की से मैंने भारी प्यार किया था और वो भी साथ छोड़ गई मेरा, वो भी साथ छोड़ गई मेरा और ऐसा काम किया था जीवों कोन के सहारे लई आप हमर में मेरी चोड़ कें हाँ मोती ए मोती कहां को सिधारे लई आप हमर में मेरी चोड़ कें सुंद्रा हाँ पर्देसी इस प्रिकास से भो लाखा बन्यारा फूट फूट के रोने लगा बस पर्देसी आगे मत सुनाओ मैं इससे आगे कहाथ सा नहीं सुन पाऊंगे पर्देसी लेकिन तुम क्यों रो रही हो सुंद्रा परदेशी तुम नहीं जानते के मेरे पिता ने तुम्हारे पास मुझे किसलिए भेजा था किसलिए भेजा था मेरे पिता ने तुम्हारे धन को लाने के लिए घा था किसी भी हाल मैं इस धन को मैं प्राप्त कर लू लेकिन जब उन्हें सुवा धन नहीं मिलेगा तो वो हम दोनों को ही मार देंगे इसलिए परदेशी तुम जल्दी से यहां से निकल जाओ नहीं नहीं सुन्द्रा अब हम यहां से अकेले नहीं जाएंगे आप भी हमारे साथ में चलेंगे नहीं परदेशी तुम जाओ जल्दी से जाओ नहीं अब तुम भी अमारे साथ चलोगी मैं तुम्हें अकेले मरते नहीं देख सकता ठीक है यदि तुमारी ऐसे इच्छ है तो हम दोनों ही चलते हैं चलो चलो जल्दी चलो सुवे होने को रहे हैं चलो चलो जल्दी से चलो कोई आ जाएगा आपने भाग दो में देखा और सुना कि लाखा बंजारा यानि परदेशी सुंद्रा को लेकर के चला जाता है उससे आगे देखी और सुनिये ले सुन्द्रा को चली दियोने लाखा बंजारे लाखा बंजारे कोई भारी खुशिय मानाएगी अरे चलत चलत दोनों जने लाखा और सुम्रा लाखा और सुम्रा कोई पहुचे जंगला भी जदी हाँ मेरे भायो उधर सुवे हुआ तो चंदू ठग जगा सुवे को चंदू ठग जगा सुनू भाईयो सुनिये सुनू भाईयो सुनिये कोई कैसे रहो अगला ही जी अज तो मैं बहुत बड़ा पैसे बाला बनने बाला हूँ और मेरे पास बहुत सारा धन आने वाला है अरे इन नालाइकों को देखो किस तरीके सो रहे हैं ऐसे घोड़े बेचकर आई हों अरे सुन्दर अरे मचंदर देखो कितनी धूब निकलाई है अभी तक सो रहे हो तुम लोग उठो अरे भाया पिताजी को उस परदेशी की धन के खातिर रात को भी नीद नहीं आती है और खुद भी नहीं सोते हैं और मुझे भी नहीं सोने देते हैं अरे बेब कूफो इस धन को क्या मैं अपनी चाती पर रख के ले जाऊंगा इस धन से आप लोगों की साधी करूँगा क्या पिता जी हाँ साधी हमारी साधी हाँ नाइलाई को तुमारी साधी क्या पिता जी मेरी भी साधी करोगे गदे तेरी भी साधी करूंगा नहीं पिता जी मेरी साधी करना इसकी नहीं पिता जी ये तो सब सोते रहते हैं पिता जी मचंदर वहीया को तो नाग पोंचने का भी सहूर नहीं है सादी मेरी करना पिता जी नहीं मेरी होगी सादी मेरी होगी हम सब की करो तुम साधी हमारी उमर्यों ही जाती जाती बहू बिन लील हमेना आती हो और पिताजी मेरी बहु कैसी होनी चाहिए गोरी हो चाहे काली वे चाल चले मत वाली हो बै वो उमर की बाली होचों पे लगा बेलाली चलने में कमर लचकाती हमारी उमर्यों ही जाती बहू बिन लील हमेना आती हो हम सब की करो तुम सादी हमारी उमर्यों ही जाती बहू बिन लील हमेना आती हो मैं बहू के पेर दबाऊं आरत गर उसे मनाऊं पड़ियार सुगुल लालाओं और बहू को भोग लगाओं अब बात कही ना जाती हमारी उमर्यों ही जाती बहू बिन लील हमेना आती हम सब की करो तुम सादी हम सब की करो तुम सादी हमारी उमर्यों ही जाती जाती बहू बिन लील हमेना आती हो और सुन्दर भया इक दरजन हो मैं बच्चा तुम सब से कहें में चच्चा बलु पतनी भच्ट मैं सच्चा तुम सब से रहूंगा अच्चा मैं दिया बने बोबाती मैं दिया मैं दिया बने बोबाती हमारी उमर्यों ही जाती जाती बहू बिन लील हमेना आती हो हो हम सब की करो तुम सादी हमारी उमर्यों ही जाती बहु बिन मीद हमें ना आती हो जुलबें हो काली काली चित बन हो अजब निराली पतली सी कमर्या वाली आखें हो काली काली एसी बहु जो मुझे को भाती हमारी उमर्यों ही जाती हमारी हम सब की करो तुम सादी हमारी उमर्यों ही जाती बहु बिन मीद हमें ना आती हो हम सब की करो तुम सादी हमारी उमर्यों ही जाती जाती बहु बिन मीद हमें ना आती हो अब हटो ना लाए को यहां से अब मुझे सुन्दरा को देखना चाहिए कि परदेशी से धन निकलवा लिया या नहीं चलो आवाज देता हूँ अरे सुन्दरा अरे सुन्दरा अरे सुन्ती भी तो नहीं है हो सकता है सो रही हो बसुन्दरा अरे बसुन्दरा जी पिता जी जरा सुन्दरा को तु बुला जी पिता जी सुन्दरा बहन अरे ओ सुन्दरा बहन क्या बात है क्यों चिला रही है पिता जी वो वो कमरे में कोई नहीं है क्या पिता जी क्या कह रही है तू न वहाँ पर सुन्दरा है और नहीं वो पर्देसी अरे तू ने ठीक से देखा नहीं होगा नहीं पिता जी मैंने देख लिया है चल तो सही मैं देखता हूँ चल के चलिए चल अरे पर्देसी तू तो बहुत बड़ा ठग निकला तो मेरी बेटी को भी ले गया पिता जी मैंने तो उसकी सूरत देखकर पहले ही कहा था किया कोई मामूली मुसाफिर नहीं है ले गया ना आपके बेटी को मिल गया आपको धन अरी बसंदरा तू अपनी जुबान को बंद रख चले पर नमक मन छिडख चल जाए यहां से सुनदर अरे मुशंदर कहा मर गे सब के सब अरे सुनदर जी पिता जी अरे बेटो गजब हो गया क्या हुआ पिता जी क्या परदेशी से धन नहीं मिला अरे धन अरे बेटो बो परदेशी तो अपनी सुनदरा को भी ले गया क्या कह रहे हो पिता जी मैं ठीक कह रहा हूं बेटा पिता जी हमारी साधी का क्या होगा गधो नालाइको तुम्हें अपनी साधी की पड़ रही है और मुझे अपनी बेटी की पड़ रही है जाने कहा होगी परदेशी की साथ में किस हाल में होगी सच मुच वो परदेशी अपनी सुनदरा को ले गया मुझे तो लगता है मचंदर भईया वो परदेशी अपना सच मुच जीजा बन गया हारामू वो परदेशी बहुत अच्छा था अब हम सब की साधी कैसे होगी भईया पिता जी को धनी नहीं मिला तो साधी कैसे होगी खड़ी बसुनुणा रोई राईरे सुनो भईयो सुनिये सुनो भईयो सुनिये कोई मन ही मन दुखो पाए जी कर परदेशी की यादी कोने बो ठागा कीरे बेटी दया ठागा कीरे बेटी कोई दिला ही दिला रही रोई जी परदेशी तुम में मेरी कोई कदर नहीं की ऐसा क्या था मेरी बहन सुन्दरा में जो मुझ में नहीं था जिसके लिए तुम मेरे दिल में आग सो लगती छोड़ गए परदेशी छोड़ गए अपनी जोगन की और एक बार भी नहीं देखा तेरी जोगनिया तुझको बुलाए परदेशी आद तेरी आए तेरी जोगनिया तुझको बुलाए परदेशी आद तेरी आए परदेशी ने दिलाए मुझे जाने से पहले एक बार भी नहीं सोचा कि तुम्हारी आद में मेरा क्या होगा तिल तिल कर मरते हुए मुझे छोड़ गए परदेशी नीद ना आए मुझे पल पल तेरी आद सताए मुझे मेरी सूरतिया कैसे भुलाए परदेशी आद तेरी आए तेरी जो गनिया तुझे को बलाए परदेशी आद तेरी आए तेरी रूप ने है मुझे पे जादू किया मुझे बदला तुने किस जनम का लिया यू जुदाई का जहर पिलाकर कौन से जनम का बदला लिया परदेशी तेरी रूप ने है मुझे पे जादू किया मुझे बदला ये है किस जनम का लिया मिर मन का पूले को मिलाए परदेशी आद तेरी आए तेरी जो गनिया तज तो बुलाए परदेशी आद तेरी आए फिर आकर के सूरत देखा दो जरा इस अभागन को धी रज बंधा दो जरा ओ जाने वाले एक बार पीछे मुड़ कर देख ले कोई तेरे इंदजार में कितना व्याकुल है लोटके आजा मेरे परदेशी लोटके आजा ये तेरी प्रेम पुजारन तुझे बुला रही है पिर आकर के सूरत देखा दो जरा इस अभागन को धी रज बंधा दो जरा मुझ रह रह के क्यों तु रुलाए भरदेशी आद तेरी आए तेरी जो गन्या तुझ को बुलाए परदेशी आद तेरी आए तेरी जो गन्या तुझ को बुलाए परदेशी आद तेरी आए सुन्दर अरे मचुन्दर जी पिताजी तुम चारो भाई जाओ सुन्दरा और उस परदेशी को ढूंड कर लाओ ठीक है पिताजी तुम अपना और वसुन्दरा का ख्याल रखना ठीक है जाओ इधर चारो भाई धूनने निकल जाते हैं उधर चलते चलते लाखा सोच करके कहने लगा अरे ये तुम ने बहुत बड़ी गलती की इसको लेकर के घर जा रहा हूँ चंदरावल से क्या कहूंगा क्या सोच रहे हो परदेशी मैं सोच रहा हूँ संदरा तुम्हारे परवार वाली परिशान होंगी और तुम ऐसा न करो अपने घर बापस चली जाओ हां क्या क्या कहा तुमने मैं बापस चली जाओ हां तुम अपने घर बापस चली जाओ नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, जब मुझे बापस ही भेजना था, तो मुझे लाए क्यों, मैं तो तुम्हारे ही साथ चलूंगी तेले पीछे घर मैंने छोड़ो, काहे पर्देसी मुख मोड़ो एर पर्देसी, एर पर्देसी, विपता से आज बचाए ले, एर पर्देसी, मैं तो तेरे ही संग चलूंगी दुक सुख में तिरो साथ निभाऊं, पीछे को ना कदम हटाऊं एर पर्देसी, एर पर्देसी, नक दिल के बीच बसाए ले, एर पर्देसी, मैं तो तेरे ही संग चलूंगी जो तु कहेगा वही करूंगी, साथ जियू और साथ मरूंगी एर पर्देसी, मोई दिल के बीच बसाए ले, एर पर्देसी, मैं तो तेरे ही संग चलूंगी झरान कार्देस कुलूंगी अरे तुम लोग आ गई? हाँ आ गई पिता जी उन दोनों को कोई पता चला किया? नहीं पिता जी हमने बहुत धूड़ा उन लोगों को बहुत धूड़ा और धूड़ते धूड़ते हम परिशान हो गई मगर वो कहीं नहीं मिले परिशान हो गई पिता जी आप तो जो तिसमे हो से आरहो आप सगुल विचार कर बताओ कि वो कहां मिलेंगे? कहां मिलेगी और हमने कहां दूडे कहां दीनी मैं बतावंगा तुम्हें कहां दूडे दक्छिर दिशा में सोबा नगरी में तुम लोग जाओ सोबा नगरी हाँ सोबा नगरी और उस सोबा नगरी में उन दोनों को तुम ढूंड लोगे जाओ ठीक है पिता जी हम जाते हैं किधर संद्रा और लाखा चल देते हैं तो क्या होता है गला संद्रा का सुखुरा हारे सुनो भैया सुनिये कोई ओठो रहे एक में लाए जी रस्ता चलीना जाते हैं रे सुनो भैयो सुनिये कोई बैठी गई अगसे खाएगी अब मुस्से नहीं चला जाता चलो सुन्द्रा थोड़ी दूर और चलो पर्देशी आप में और नहीं चल सकती मेरे पेरों में दर्ध हो रहा है और मेरा गला सूख रहा है देखो सुन्द्रा वो सामने एक नंगरी है वहीं चलकर पानी पीते हैं हाँ चलो पिर उहां से दोन चली दैर लाखा और सुन्द्रा लाखा और सुन्द्रा कोई पहुंचे नंगर में आए जी सुन्द्र पेखो एका कूप है रे लाखा और सुन्द्रा लाखा और सुन्द्रा कोई कए हूँ अनपे आए जी आओ सुन्द्रा पानी पीलो पर्देशी नहीं पहले तुम पीयोग सुन्द्रा बाद में हम पीलेंगे चलो सुन्द्रा वो देखो व्रक्ष दिखाई दे रहा है उसकी घली च्छाई में बैटके विस्राम करते हैं हाँ चलो पानी पीकर के दोनों बैट जाते हैं उधर चंदू ठक के चारों बैटे ढूनते हैं और सभी लोगों से पूंचते हैं अरे भाईया तुमने मेरी बेहन को देखा हैं वो एक मुसाफर के साथ में हैं अरे भाईया यहां पे मुसाफर तो आते रहते हैं यहां तो रोज नहीं नहीं मुसाफर निकलते हैं चलो भाईया चलो आगे देखते हैं भाईया मुशंदर चलो आगे चलो भाईया आगे चलते हैं लगना कोई देवो पतो बताए चजी जी ढूल रहे आहां कि बहना ढूल रहे बात बताए हम तुमको भली एक परदसी संग आई चली नगर नगर हम धूंडत फिरे भूखते मारे हम सम्मरे सुनो सुनो मेरी बेहना बखो पतो लगना कोई देवो पतो बताए कजी जी ढूल रहे गोरी गोरी उंगली में सुन्दर छले एक मुसाफिर के संग में चले घर पे पिता जी मेरे बहुत दुखी मिल जाए बेहन तब होंगे सुखी तुम मानो मेरा कहना हमें जूंटी न कहना बखो जेवो पतो बताए कजी जी ढूल रहे ओए हो एक बहना धूल रहे ओए हो एक जी जी ढूल रहे आहां के बहना धूल रहे एकन में बेहन मेरी सुन्दर लगे हम हैं भाई उसके चारो सगे कब हूना जादे वो पैदल चली बहन हमारी है नाजों पली मिले हम को बताना तुमें को समझाना बखो जेवो पतो बताए कजी जी ढूल रहे ए सुन्दरा क्या देख रही हो परदे से देखो वो देखो उधर देखो ना ए सुन्दरा यह क्या तु बार बार इसारा कर रही है बार बार तु करे के सारे मूं से कहे क्यों ना जो काए काए नेना से नारे जो काए काए नेना नेना रे जो काए क्यों नेना नेना रे जो काए क्यों नेना नेना रे फूल गुल सन में जैसे खिले हैं दोन पच्ची एं फिर भी मिले हैं अर ऐसे हम तुम भी दोनों मिलेंगे भूल गुल सन में तब ही खिलेंगे आओं मिलते हैं फिर क्यों अवारी जान हाजर है तुम पर हमारी तेरे नेनों की काली घाटाएं मेरे दिल से नाहतिती हाटाएं ओ परदे सी मिलबहों में मिरे गले लगना दोनों प्यार करे सजना ओहु सजना रे जोपाये क्यूँ नेना मैंना रे जुपाये क्यूँ नेना मैंना रे देखो ना कैसे मस्त हैं दोनो देखो उनको तो मस्ती सिछाई मुझे आने लगी अंगडाई अच्छा तुमको अंगडाई आने लगी अरे तुझको ऐसी में दूना दवाई और छूटी जाए ये तेरी अंगडाई हमें ज्यादा ना प्यारे सताओ अपनी बाहों में मुझे को जुलाओ अच्छा आओ दिल में मैं तुमको बसा लूँ अपनी बाहों में तुझे को सुला लूँ जीबन भरतन साथ निबाहों में का उतरा अंग ना दोनों प्यारे करे सजना ओ सजना रे दोनों प्यारे करे सजना सुने सजना रे दोनों प्यारे करे सजना ओ सजना रे तुपाए क्यों ने ना ने ना रे एजे मोसम में कैसे रहूंगे आंदू पिरहा की कैसे सहूंगे अरे तुने सोया सा भागे जगाया मेरा पुझडा जमन हर आया ऐसा मिलने का मोता ये आया आज मेरा विमन हर साया ए सुन्रा एक बार बताओं उन्हे मुझपर जादू सा कर दिया अरे तेरी चितवन ने जादू किया हैं गोरी धड़के ये मेरा जिया हैं प्यार हमारा मर रहेगा मांग बरो ये सजना कितनों प्यार करे सजना सुन सजना रे दोनों प्यार करे सजना तुन सजना रे दोनों प्यार करे सजना है सजना रे दोनों प्यार करे सजना है सजना रे दोनों प्यार करे सजना है सजना रे दोनों प्यार करे सजना पैठे बाते करी रहे रे सुनों भैया सुनिये कोई सुनों लागा कर भैया ध्याने दी हाँ मेरे भाईयो इधर ढूंटे ढूंटे उसी नगर में आ जाते हैं जिस जगह पर लाखा और सुन्द्रा बैठे हैं ये तो चारो ढूंड तो आतो हैं दे सुनों भैया सुनिये सुनों भैया सुनिये कोई सोभा न गरी गए आये दी अरो मचंदर भैया वो देखो सामने दोनों बैठे हैं ऐसा करो इधर से तुम निकलो उधर से हम जा रहे हैं नहीं ऐसे नहीं हो भी तो फिर इधर से हम जाते हैं और उधर से आप आजाओ हाँ ये बाट ठीक है चलो वर राम वहिया चलो वहिया चलो चलो परदेशी तोने बहुत परिशान किया हम गो जी जी मिल गई है अब तोमारी चाधी होगी अब अब चाधी होगी अब अब इधर कूप चुपो जाओ एस पर देशी इन दोनों की बातों में मत आना अच्छी तरह से मेरे साथ चलón, और बहन संद्रा और चलो मेरे साथ घर नहीं सुन्दर भीया अब में घर नहीं जा सकती क्यों नहीं जा सकती मैं इस परदेशी के साथ ही जाऊंगी अब हम इस परदेशी को ही मजा चखाएंगे इस परदेशी ने नाजाने क्या कर दिया चार दिन मेरी बेहन इसके साथ क्या रेली यह तो इसी के गुलबाने लगी देखलो भही है ए पर्देशी थेरो मेरी बात सुनो मुझे तेरी कोई बात नहीं सुननी है और मेरे साथ चल अरे छोड़ो छोड़ो क्या करने यह जोड़ो एक कैसे नहीं जाएगा चुड़ो क्या करते तुमारे अरे इसको ले चलो अरे पक अब क्या बात हो गई भाई, अब क्या बात हो गई, अब क्यो जगड रहे हो अरे सुनो भाईया, ये पर्देशी मेरी बेहन को भगा के ले जा रहा है मैंने इसे पकड लिया है सुनो भाईया, उस दिन तुमारे सामने मुझे जीजा कहकर घर ले गई थे आपको तो मालूम है और अब हम विदा करा के घर ले जा रहे हैं तो हमें जानी नहीं देते नहीं बैया उस दिन तो हमने जूट मूट का जीजा बनाया था ये जीजा की ये कोई नहीं है ये तो लफंगा है लफंगा बात ये है कि हमें अपने घर ये घर जमाई बना करके रखना चाहते है अच्या ये बात है तो मैं भईया जूट बोला है अरे क्या बात है भाई क्यों भीड़ लगा रखी है अरे भाई बात तो इस बात की है ये चारों खड़े हुए न और ये परदेशी है इसके साथ में आपस में जगड़ा कर रहे है और ये कहते हैं कि हमारे साले और ये कहते हैं कि हमारा कोई जी जा नहीं है अच्छा हाँ और आपस में जगड़ा करते हैं अजूर ये तो महामला बहुत गंबी नहीं है यह तो महाराज के पास ले जाना चाई ए चखिए चलो जाओ dobry जो चटो चलो बाइ चलो भाई چलो चलो वह उसे लेड करें चली तैयरे सुनो भाया सुनिये सुनो भाया सुनिये कोई चले भूपा के पास जी लगी का चेरी बिस प्रता पकीरे सुनो भईयो सुनिये सुनो भईयो सुनिये कोई पैठे भूपा मुसे क्या है जी वहां पर दोनों पोच गए रे सुनो भईयो सुनिये कोई सुनो लगा कर गंगा ध्याने जी महराज की जै हो आओ गुप्तर क्या समचार लाए महराज आज हमारे राज में एक अजीब सा जगड़ा हुआ है कैसा जगड़ा? महराज इस जगड़े के बारे में तो मुझे नहीं मालू लेकिन इस बात के बारे में पुत्तू और लगपत इसी गाउं की है उनको मालूम है क्योंकि वो वहाँ मौजूद थे ठीक है उन सभी को दर्वार में पेश किया जाए महराज की जय हो महराज की जय हो कहिए पत्तूलाज जी क्या मामला है? हुजूर कुछ दिन पहले मैंने देखा यह परदेशी जा रहा था और यह चारों कह रहे थे कि यह मेरा जीजा है हाँ तुम बता लगपत महराज और यह कह रहा था कि मेरे पताजी से नाराज होकर के चले आए है तो मैंने कह दिया महराज कोई बात नहीं इन्हें घर ले जाओ लेकिन आज देखा कि यह चारों इस परदेशी से जगड रहे थी और तुम बताओ पुत्तूलाज महराज परदेशी कह रहा था कि यह उसे घर जमाई बना कर रखना चाहते हैं ना जाने क्या मामला है महराज क्या यह बात सत्त है हाँ सत्त है महराज क्या नाम है तिरा परदेशी बोलता क्यों नहीं अगर लाखा नाम बताया तो राजा मुझे पेंचान जाएगा महराज मेरा नाम पन्ना लाल सेठ है मैं कंचनपुर का रहने बाला हूं हाँ और तुम चारों बताओ तुम कहां के रहने बाले हो क्या बात है यह लड़की कौन है तुमारे साथ महराज मैं रूप नगर का रहने बाला हूँ हम चार भाई है और यह मेरी बहें सुन्दरा मेरा नाम सुन्दर है हम लोग मुसाफरों को ठगते हैं महराज और अपना पेट पालन करते हैं महराज महराज मेरा नाम मचंदर है महराज अरे बेव कुफो मैं तुम्हारे पूरे खामदान का नाम नहीं पूछ रहा तुम सब क्यों लड़ रहे थे और तुम इस परदेशी को जीजा केकर अपने घर क्यों ले गए हाँ हुजूर इस परदेशी को मैंने जूट मूट का जीजा बना कर ले गए इसे किस ली ले गए थे महाराज इससे जो धन मिलता वो ले लेता और इसे अपने घर से भगा देता महाराज यह परदेशी तो हमसे भी बड़ा ठक है यह तो हमारी बेहन को ही ले आया हाँ बेटी तुम बताओ क्या यह सच है यह तुम्हें जवर्दस्ति लेकर आया है नहीं लाया मैं ही इसके साथ अपनी मर्जी से आई हो तो बेटी जब तुम अपनी मर्जी से आई हो तो इसमें परदेशी का कोई दोश नहीं बेटी तुम अपने भाईयों के साथ घर जाना चाहती हो नहीं राजन मैं घर वापस नहीं जाना चाहती मैं इस परदेशी से प्यार करती हूँ ठीक है मंतरी जी इस बात का फैसला हम कल करेंगे जी सरकार महराज की जय हो महराज की जय हो महराज की जय हो आज आज फैसला ना भायोरे सुनों भाईया सुनिये मेरे भाईया सुनिये कोई आगे सुनाओं हालो जी के तो चंद्राबल तो फत्हें सुनिये सुन भाईयो सुनिये सरदारो सुनिये कोई करला ठाकी आदी जी सापनों चंद्राबल भाईयोरे सुन भाईयो सुनिये सुन भाईयो सुनिये कोई दुखी भाईयो बको प्रान जी अरे बेहन चंद्रावली अरे ओ चंद्रावली बेहन क्या बताएं हमारे स्वामी बहुत दिनों से बाहर गई है जब भी गए इतना समय कभी नहीं लगाया आज मुझे बड़ी चिंता हो रही है अरे बेहन इसमें घवडाने की क्या बात है कैसे बताऊं मैंने तो आज बहुत बुरा सपना देखा है और सपने में न जाने कैसी कैसी अनहोनी बातें देखी है अरे बेहन सपने किसी के सत्ते नहीं होते है नहीं बेहन मुझे बहुत चिंता हो रही है बहुत याद आती है अरे बेहना अखिया है प्यासी प्यासी उनके बिन च्छाई उदासी अब तक ना आयो मेरो साजना हमो कुई आद प्या की आवे बेहना उन बिन रहो ना जावे हिचकी रह रह के अवे अब तक ना आयो मेरो साजना बेहन जबसे मैंने जब न देखा है तबसे मेरा मंधीर खोता जा रहा है बेहन तबसे मेरा मंधीर खोता जब न देखा है सपनों सुन ले बेहना प्यारी पर नारी ले साथ गूम रहे मेरे सजन हजारी तिया पिया के हिनारी बोले सुन सुन के मेहारी बहना खक्या है प्यासी प्यासी उनके बिन छाई उदासी अब तक ना आयो मेरो सजना बहन सपने कोई सत्य नहीं होते हैं बहन मैं क्या करूं मुझे यकिन नहीं होता हस हस बाते करें पियाबा के डाल रहे गल बहियां प्रेम भरी चित्वन तीबा के तो बताओं बहियां हस हस बाते करें पियाबा के डाल रहे गल बहियां प्रेम भरी चित्वन तीबा के तो ये बताओं बहियां हात पकड के बल मा डोले हात पकड के सैया डोले देख देख में हारी अकिया है प्यासी प्यासी उनके बिन चाई उदासी अब तक ना आयो मेरो साजना मालम पड़त आज मेरी बहना साजन हुए पराए सपना देख के आँख कुली अब हो बे कहा अगारी अपना देख के आँख खुली खोबे कहा अगारी बहना बहना अकिया है प्यासी प्यासी उनके बिन चाई उदासी अब तक ना आयो मेरो साजना ओ मोकुया दिपिया की आबे जी जी हुण बिन रहो ना जाबे हिचकी रह रहके आबे अब तक ना आयो मेरो साजना बहन देखो इतनी व्याबुनत हो और बाहर जानने में समय तो दख जाता है भगवान पर भरोसा रखो वो बापस आएंगे और बहें कैसे भरोसा रखो मेरा मन दियाज खोता जा रहा है मैं तो हर पलू नहीं आज करती हूँ है मेरे साजन लोट के आजाओ लोट के आजाओ आजाओ साजन लोट के आजाओ तुम्हारी प्रियास में बुला रही है बल्मा बल्मा आजाओ अभिजाओ सजना हाचा साजना ओ प्याओ मेरे प्रियास मेरे बल्मा सजना मेरे सजना